सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल को और प्रेज कीजिए इस बेल को ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले है जारखंकी राजदानी रांची में एकजाम के दोरान एक पार फिर हाईटें तरीके से चोरी करते एक परिक्षार्थी को पुलिस ने गिरफ्तार किया है परिक्षार्थी एक्जाम सेंटर पर ब्लूटूट से नकल करते पकड़ा गया बताया जा रहा है कि चेकिंग के दोरान पुलिस की नजर लड़के की कान पर गई तो कुछ संदिग्ध लगा ठीक से जाच की गई तो ब्लूटूट सामने आ गया जारखन कर्मचारी चैनायोग जेससी द्वारा इंडिया रिजर्व बटालियन न्योकती परिक्षा के दोरान ये मामला सामने आया राज्य के 385 सेंटर्स पर यह परिक्षा हुई वहीं रांची के 67 केंद्रों पर परिक्षा आयोजित की गई थी DAB गांधी नगर एक जाम सेंटर पर एक परिक्षार्थी हाई टेक नकल करते हुए धराया इस परिक्षार्थी ने इनर के अंदर मुबाइल को विबिन पार्ट में विभक्त कर रखे हुए था कान में ब्लूटूट के माद्यम से नकल की तैयारी में था संदिहासपद गतिविधी के कारण इसे पकड़ा गया सेंटर सुपरिटेंडन की सुचना पर पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया है गौन्दा थाने में परिक्षार्थी से पूचता चल रही है बताते चलें कि पिछले सब्ता हुई इसी परिक्षा में नकल करने कराने के आरूप में 17 लोगों को पुलिस ने गिरफतार किया था पुलिस इस लड़के को भी उसी गिरोह में शामिल देख रही है जो पिछले रविवार पकड़ में आये थे पुलिस के अनुसार Indian Reserve Battalion, IRB की परिक्षा में नकल के लिए एक बड़ा नेटवर्क काम कर रहा है ये हाईटेक गिरोह चार ग्रूप में बटा होता है इनके जिम में क्वेश्चन पेपर का फोटो खीचने प्रशनों को हैल करने और फिर परिक्षा होल में बैठे परिक्षार्तियों तक Electronic Device और माइक्रफोन के जरिये Solve Question पहुचाना होता है पिछले रविवार अर्यस्टिस निट्वर्क का मास्टर माइन रनू कुमार हाईटेक चोरी कराने के लिए Candidates को Device उपलब्द कराता था Device कैसे और कहा लगाना है इसकी पूरी सेटिंग भी वही करता था